नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज तैंतालीस वर्ष के पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका सवाल इस प्रकार है, अभी ये विदेश में है और आगे के विषय में जानना चाहते हैं, कुछ दाम्पत्य जीवन के में दिक्कतें चल रही हैं। दूसरा कि आगे उन्नति कब होगी, कुछ कर्जे भी हो गए हैं तो उस कर्जे से निवारण हेतु कुछ इनको उपाय भी चाहिए, और कब से अच्छे समय आएंगे और क्या मेरे तरफ से इनके निर्णय रहेगा इनके डिसीजन मेकिंग को लेके, उस पर भी इनको जानना है। मतलब ये कुछ अभी निर्णय ले कि ना ले, इनका क्या तरीका होना चाहिए, अभी जीवन शैली कैसी होनी चाहिए, कैसा इन्वेस्टमेंट प्रोसेस होना चाहिए, सबको लेके इनका एक क्वेश्चन है। तो निश्चिंत रहें, आपके सारे विषयों को कवर किया जाएगा और मैं कोशिश करूंगा कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा सही जानकारी प्रदान करूं, जिससे आपके जीवन पर भी जो असुविधाएं चल रही हैं आपके ग्रह दृष्टिकोण की वजह से, वो खत्म होते हुए नजर आए। तो सर्वप्रथम मैं अपने तरफ से चीज़ों को बताना चाहूँगा कि बहुत ही कम हथेली पे ऐसी भाग्य रेखा देखने को मिलती है, बहुत ही कम हथेली पर। अब मैं उसको दिखाता हूँ पहले आपको। देखिए, स्ट्रांग फीट लाइन और पतली पतली पतली, जैसा मैं ढूंढता हूं वैसा, और जा रही है सूर्य की तरफ हल्की कर्व लेते हुए। तो विदेशी धरती से धन लाभ और विदेश में यात्राएं तकरीबन आपके जीवन के चौबीसवें साल के बाद से ही दिखती है। अब ये देख लिया आपने, बहुत ही बेहतरीन, इस भाग्य रेखा का बहुत बढ़िया फल आ पाता है। ऐसे लोगों को धन की दिक्कत नहीं होती, कितने भी कर्जे सर पे हो जाए ऐसे लोग को धन की दिक्कत नहीं होती। ऐसे लोग ना मस्त एकदम जबरदस्त भाग्य रेखा लेके आए हैं और भगवान का एक आशीर्वाद लेके आए हैं धरती पर। फिर देखिए इनके तले पर प्रॉपर्टी के योग, तो इनको मैंने बताया कि तकरीबन 36 के बाद आपकी प्रॉपर्टी भी बनी होगी। इन्होंने खुद का घर विदेश में बनाया, इनकी हथेली ये बता रही थी और मेरे द्वारा ये बातें कही भी गई थी। अब, अब इनका और योग दिखाता हूँ। बिजनेस प्रॉस्पेक्टस से भी अच्छे योग है, बट अभी थोड़ा नुकसानदेह स्थिति में लग रहे हैं आप। लेकिन भाग्य रेखा इतनी अच्छी आप लेके आए ना, आशीर्वाद ईश्वर से लेके आए कि आपको दिक्कत नहीं होगा, पैसे आपके पास आ जाएंगे। लेकिन कब ज़्यादा इन्वेस्ट करना है, कब कम करना है, इस चीज़ का मैं अभी आपको जानकारी दूंगा। तो पहले तो मैं अपने तरफ से इस चीज़ों को बताया मैंने। दूसरा, इनके घरों में अच्छी स्ट्रेंथ है, व्यक्ति को विशेषतम दिक्कत नहीं होती। अब पहले मैं इनके क्वेश्चन का उत्तर करता हूं, इनके वैवाहिक जीवन को लेके। देखिए, जैसे ही आपके शुक्र और जैसे ही आपके चंद्रमा, इस केस में व्यक्ति को विवाह की समस्याएं ज़्यादा, वैवाहिक जीवन पर ज़्यादा समस्याएं नहीं आनी चाहिए। इनके लिए इनकी धर्मपत्नी काफ़ी लक्की साबित होती है, ये भी मुझे पता है।
और मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ, बृहस्पति पर कुछ दिक्कतें थी, इस केस में प्रॉब्लम आएगी। दूसरी, आपकी जो गुस्सा है ना आपका और जो आपका थंब है ना, ये बहुत बली है। इस केस में व्यक्ति झुकना पसंद नहीं करता। तो मैंने इनको फ़ोन पे कहा कि देखिए, आप जो भी कहीं भी आप संपर्क करते हैं, आपको जो भी चीज़ें बताई जाती, मुझे उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मुझे मतलब नहीं है। मैं जो आपको बता रहा हूँ ना कि आपकी धर्म पत्नी है, अगर उनसे कुछ गलती हो भी गई तो आप उनको माफ़ करो, पहली चीज़। दूसरी, क्योंकि उनके भाग्य से आपको उन्नति है और सबके घर में जो आपकी माता बहन है, आपकी पत्नी है, खास करके उनका रिस्पेक्ट आप करिए। वो लक्ष्मी का रूप होती है। आप लक्ष्मी के पीछे दर दर की ठोकरें खाते हैं, भागते हैं, उनके द्वारा नकार नकारा जाने के बाद भी, उनके द्वारा दुत्कारा जाने के बाद भी वो आपको दुत्कार देती है, आपके पास धन नहीं आता। मान लो आप कहीं गए, आपके पास पैसा नहीं आया तो आपको नकार दिया गया लक्ष्मी के द्वारा, फिर भी आप उसके पीछे जाते हैं। क्यों? क्योंकि आपको लगता है कि पैसा ही सब कुछ है। तो आपकी घर की जो आपकी पत्नी है, आपकी माता है, वो आपके लक्ष्मी का रूप है, तो वो गुस्सा आ रही है तो आप क्यों गुस्सा के दिखा रहे हैं, ये बताइए। मैंने इनको यही समझाया और ये काफ़ी समझदार है, चूँकि इनकी <clears throat> जो सेंस ऑफ ह्यूमर है ना और जो दिमाग की कैपेबिलिटी है वो बहुत अच्छी है। इस केस में इन्होंने इस बात को समझा और इन्होंने कहा जी आप सही कह रहे हैं, मैं गुस्सा पर कंट्रोल रखूँगा। उसी समय, जिस समय आपने मेरी ये बात मान लोगे, आपकी उसी समय से जीवन बदल जाएगा। मैं बोल रहा हूँ, बस थोड़ा अपने ऊपर नियंत्रण करो। करोगे तो अपने लिए करोगे, नहीं करोगे तो अपने लिए करोगे। मेरा फर्ज था सही जानकारी देना, मैंने आपको बता दिया। थोड़ा सा इस मामले में ना मैं ज़्यादा स्ट्रेट फॉरवर्ड हूँ, जो मुझे लगता है मैं आपको मुंह पे बताऊंगा, जो आपकी गलती लगेगा तो मैं मुंह पे बताऊंगा, अगर आपने गलती नहीं की होगी तो वो भी मैं मुंह पे बताऊंगा। तो ये मेरे द्वारा एक उपाय ही दिया गया आपको, बिना किसी यज्ञ वज्ञ के। जो क्या है ना, कुछ क्लाइंट्स बोलते हैं मेरे पास आते हैं, गुरुजी मैंने तो उनके पास संपर्क किया, उन्होंने मुझे ये यज्ञ करवा लिया, वो यज्ञ करवा लिया। मैंने कहा मैं तो आपको मौखिक कुछ उपाय बता दूंगा, उससे आपका जीवन बदल जाएगा, कोई आवश्यकता नहीं है यज्ञ करने की। आप आपने किया बहुत अच्छी बात है, श्रद्धा है बहुत अच्छी बात है, लेकिन मैं तो ऐसे बोलता हूँ और उससे ज़्यादा बेनिफिट होगा आपको। यज्ञ आप थोड़ी कर रहे, यज्ञ तो वो कर रहे हैं जो आपको करवा रहे हैं। चलिए इस पर विचार करूंगा मैं। मेरे दूसरे चैनल पर इस टाइप के वीडियोज़ आएंगे, जल्दी ही आएंगे, आप जरूर उसको जाके सब्सक्राइब करें। ए के एस पामिस्ट्री, कि कैसे जीवन जीना चाहिए और क्या शैली होना चाहिए, कैसे आप सक्सेसफुल बन सकते हैं, वो बातें हमारे द्वारा बताई जाएंगी जो बातें आपको कहीं डिक्शनरी में नहीं मिलेगी, और उसको आप कर लीजिएगा, सब लोग कर सकते हैं। जीवन उसी समय से आपका बदल जाएगा। क्योंकि मैं जो है ना, मैं बेस को पकड़ता हूँ और जैसे मैंने अपने जीवन को जिया है उस टाइप से कुछ मैं आपको जानकारी दूंगा। मैं बेस को पकड़ता हूँ, जो जिसको करने से ना आपको दिक्कत कभी नहीं हो सकता, नहीं ज़्यादा फायदा होगा तो परेशानी लेकिन कभी नहीं आएगी, इसकी गारंटी मेरी है।
तो अभी क्या है ना, इनका दूसरा क्वेश्चन है। देखिए क्या है ना, अभी आपकी 43 ईयर्स की एज है। अगर मैं इनके एज का गणना करूँ तो यहाँ पर इनकी एज अभी प्रगति पर है इस केस में, यहाँ पर। तो हल्की राहु लाइन भी है, एक 45 में भी आपकी राहु लाइन है। 47 से आपकी ज़िंदगी बदलने के काफ़ी अच्छे चांसेस है, काफ़ी अच्छे। 47 ईयर्स से 45 में थोड़ी दिक्कतें हैं तो उसको नॉर्मल है, वो मैं उपाय दे दूंगा, ठीक हो जाएगा। उसके बाद 47 से जीवन बदलने की स्थिति है। अब यहाँ पर से एक बड़ी प्रोग्रेस लाइन भी ड्रॉ हो रही है, यहाँ पर से भी देखो। इस केस में व्यक्ति को बहुत फ़ायदा होता है, बहुत ज़्यादा। एक 38 में हल्की नेगेटिव एक्सपेंस थी, इसमें थोड़ी बहुत नुकसान हुई होंगी, लेकिन वो उतना कुछ पता नहीं चला होगा क्योंकि प्रॉपर्टी के योग यहाँ से एक डेवलप कर गई थी ना, तो वो प्रॉपर्टी में ही आपका हो गया होगा वो इन्वेस्ट, वो कुछ नेगेटिव नहीं होगा मेरे ख्याल से, क्योंकि ये लाइन नेगेटिव वाली नहीं है। और इसके बाद जो इनकी फेट लाइन है ये एकदम ज़्यादा ही पतली है, आपको फ़ायदा नहीं मिलने के तो कोई भी, कोई भी आशंका मुझे नहीं दिख रही, आपको फ़ायदा होगा हंड्रेड परसेंट। थोड़ा जीवन रेखा पर भी ये थोड़ा सा ये पोजीशन जो है ना ये गड़बड़ है, उतना भी नहीं है कि आपको बहुत दिक्कत हो जाए, मध्यम चलेगा। अपने खर्च पर थोड़ा नियंत्रण कर लेना, आपके कर्जे आप इजी वे में चुका लोगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, आराम से आराम से, कर्ज में कोई लफड़ा नहीं है आपके। और 47 से आपका गोल्डन पीरियड आ जाएगा और तकरीबन उसके बाद से तो बेहतरीन है, बड़ी बड़ी तरक्की आगे भी है। तो बस कुछ समय का, कुछ पल का वेट है, ज़िंदगी बदल जाएगी आपकी। तो ये इनका क्वेश्चन था तो मैंने इनको बताया। अब उसके बाद का इनको व्यापारिक दृष्टिकोण से लेके देखिए, बुद्ध रेखा तो आपकी अच्छी है, लेकिन थोड़ी थोड़ी टूटी हुई रहने के बाद क्या होता है ना कि कभी फ़ायदा हुआ कभी नहीं हुआ, ऐसी वाली स्थिति रहती है। व्यापारिक दृष्टिकोण से मैं बता रहा हूँ। लेकिन फिर आपकी जो ये जो मैनेज करने वाली जो फेट लाइन है ये कुछ ज़्यादा ही अच्छी है। इस केस में व्यक्ति कभी हाथ से तंग नहीं रहता, इनको घर भी रहता है, गाड़ी भी रहता है, कर्ज भी रहता है, समझिएगा, घर भी रहता है, गाड़ी भी रहता है, कंफर्ट भी रहता है, अच्छा खाते भी है, कर्ज भी रहता है। तो वो आपके जीवन का साथी है, कुछ दूर तक देर तक आपके साथ चलेगा। सैंतालीसवें साल से आपके जीवन में बहुत अच्छे सुधार देखने के स्थिति मुझे दिख रही है। तो ये इनका सारा क्वेश्चंस मैंने कवर किया। अब मैं इनके पाम का आंसर्स करूंगा और चीज़ों को अच्छे तरीके से बताऊंगा। तो सर्वप्रथम देखिए इनकी स्क्वायरिस पाम में व्यक्ति मध्यम एज का सफलता को पाता है। सारे ग्रहों में स्ट्रेंथ है, अगर आप पाम को प्रेस करेंगे तो गद्देदार फील होगा। इस केस में व्यक्ति को राज्यों का 70% फल आ रहा है, नो डाउट। और दूसरा इनकी जो कलर है वो भी गुलाबी है, तो इस केस में व्यक्ति को फायदा तो होता ही होता है। अभी इनकी थंब को देखो तो भाई साहब बहुत शानदार व्यक्तित्व है आपका। आप सर कटा लोगे, झुकाओगे नहीं, लेकिन जो मैंने जहां आपको झुकने बोला है ना, झुकने नहीं बोला, मैंने सम्मान करने बोला है। मेरी बातों को समझिएगा, मैंने आपको सम्मान करने बोला है, वहां आप करना, सोच भी नहीं सकता वो कितना फायदा आएगा, सोच भी नहीं सकते, करना। दूसरा इनकी देखो तो इनकी यवाकृति सपोर्ट मिल जाएगा। और दूसरी इच्छा शक्ति प्रबल है, तर्क शक्ति भी अच्छी है और डिजायर्स के बहुत बेहतरीन लाइन है। तो इसके अंदर व्यक्ति को अपना लाइफ सेट करना होता है, ये लोग कर भी लेते हैं। व्यक्तित्व शानदार है, झुक तो सकते ही नहीं है। दूसरा, फिर भी मैंने आपको कहा मेरी बात को मानना, गुरुजी कहे हो तो बात को भी मानना। दूसरी इनके देखो तो यहाँ पर ये तो डिसीजन मेकिंग में प्रॉब्लम है, इसलिए मैंने फोर्स करके आपको बोला कि आप किसी को गलत समझ रहे हैं, क्या पता वो आपके लिए गलत ना हो। ऐसे भी आप रिस्पेक्ट करें, मैं तो एक आपको सिंपल सा एग्जांपल दिया, आप लक्ष्मी के पीछे जाते हैं कि नहीं, वैसे आपकी माता बहन है, आपकी वाइफ लक्ष्मी है, लक्ष्मी समझो फ़ायदा होगा, नहीं होने का तो सवाल ही नहीं है। दूसरा इनकी देखो तो इनकी बुद्ध फिंगर छोटी है, तो ये बिजनेस प्रॉस्पेक्टस से ना कुछ निर्णय आपके द्वारा लिए गए होंगे तकरीबन आपके तीन साल, चालीसवें साल के बाद से, और एक आपके थर्टी सिक्स ईयर में भी दिक्कतें थी। तो इस केस में व्यक्ति थर्टी सिक्स में आपके ये, ये, ये वाली दिक्कत, थर्टी सिक्स में कुछ दिक्कतें आई होंगी, ठीक है। तो इस केस में व्यक्ति को ना थोड़ा निर्णय संभल के लेना है, ये देखो थोड़ा निर्णय आपको संभल के लेना है, ठीक है। और एक तकरीबन आपकी थर्टी टू में भी हल्की प्रॉब्लम, लेकिन नॉर्मल थी, वैसे कोई विशेषतम दिक्कत कभी नहीं आई। लेकिन क्या है ना कि आपने सब चीज़ किया, आपकी सौ रुपये इनकम है, अगर किसी वजह से वो इनकम घट के सत्तर रुपये हो गए तो आपको फ़र्क पड़ जाएगा। क्यों फ़र्क पड़ेगा? क्योंकि आप तीस रुपये नुकसान में जाएंगे और आपके शुक्र जैसी प्रधान है ना, इस केस में व्यक्ति खर्च ज़्यादा करता है लग्जरी लाइफ को लेकर, तो वो फिर कर्जा होंगे, वो नॉर्मल है। इसलिए मैंने कहा कि फोर्टी सेवन के बाद तो फिर कर्जे की स्थिति नहीं है, उस तक आप चुका भी लोगे अगर आप थोड़े खर्च पर कंट्रोल करके अगर आप कर्ज चुकाओगे तो। आपकी डिसीजन मेकिंग में प्रॉब्लम है, थोड़ा सोच समझ के निर्णय, निर्णय लेना, दस बार सोचने की आवश्यकता होगी आपको निर्णय के लिए, ये बात हम हमेशा ध्यान रखना आप। और खड़ी लाइन से इनकी बनी हुई है तो व्यक्ति काफ़ी दिल से तो आप बहुत बहुत शानदार इंसान है, एकदम my dear, आपके दिल में कोई नहीं, इससे तो मैं आपको समझा भी रहा हूँ कि आप करो जो मैं कह रहा हूँ, आपको फ़ायदा होगा। दूसरी इनके बृहस्पति की छोटी सन की बड़ी, तो व्यक्ति काफ़ी हिम्मती, नो डाउट, और सैटर्न के भी अच्छी फिंगर में काफ़ी स्ट्रेंथ है, तो व्यक्ति काफ़ी लेबोरियस मेहनती, नो डाउट। और इनकी सूर्य फिंगर भी अच्छी थी, हिम्मत तो माइंड ब्लोइंग ज़बरदस्त। फिर देखिए इनके तले पर यहाँ से ये थोड़ा दबाव है, तो फैमिली टेंशन रही होंगी आपके जीवन पर, बट आप वो इंसान नहीं कि आप रो, आप इंसान हो लड़ो, आप ऐसे इंसान हो ना आप रोने वाले नहीं हो, आप लड़ने वाले में से हो, आप योद्धा हो। फिर देखिए इनके बृहस्पति ठीक है, तो ये थोड़ा आपको पारिवारिक टेंशन इंडिकेट करता है, बट इतनी भी नहीं स्ट्रांग है कि विवाही में बहुत वैवाहिक जीवन में इतनी बड़ी प्रॉब्लम आ जाए, तो थोड़ा आपको नियंत्रण करना होगा अपने ऊपर। फिर देखिए क्रॉस बन रहा है, तो ये बृहस्पति में सुधार की स्थिति को दर्शा रहा है। दूसरा यहाँ से उभार है तो घर से बाहर का आपको अच्छा खासा वैल्यू मान सम्मान इस केस में मिलता है। अब देखिए इनकी सैटर्न और इनकी सॉरी सैटर्न पर यहाँ पर दबाव है तो व्यक्ति बहुत मेहनती, अगर इनका काम होना तो ये चौबीसों घंटा काम कर ले, इतनी मेहनती है ये, इन्होंने किया भी होगा। और फिर देखिए इनके तले पर यहाँ से उभार है, तो व्यक्ति को सेवेंटी परसेंट के मेहनत का फल मिल जाता है। और विदेशी धरती से धन लाभ की लाइन है एकदम कंफर्म, वो तो आपका यात्रा होना ही था। दो दो लाइन, एक बृहस्पति की तरफ भी गई हुई है, तो जीवन के लास्ट पीरियड में आपको दो दो सोर्स ऑफ इनकम बनेगी। आप अपने जीवन में इस मुकाम पर रहेंगे कि आपको दो तरह से इनकम आए, इस चीज़ की अस्पष्ट, अस्पष्टता आपकी हथेली मुझे बता रही है, कंफर्म।
फिर देखिए लाइन ऑफ एजुकेशन जबरदस्त है तो व्यक्ति शानदार, एकदम आईक्यू लेवल जो होती है इनकी, फिर तो गजब की होती है इनकी, नो डाउट। और वहीं पर से एक सन लाइन निकल के आगे बढ़ रही है तो एक सोर्स ऑफ इनकम रहेगा, और इवन दौड़ी भी बन रही है तो व्यक्ति को दो क्षेत्र से भी कमाई हो सकता है निसंदेह। और एक प्रॉपर्टी तो आपको बनना ही था, और आपने विदेश में बना लिया इंडिया से जाके, इससे बड़ी बात क्या हो सकती है। उसके बेहतर योग थे क्योंकि आपकी भाग्य रेखा प्रबल थी, एकदम माइंड ब्लोइंग, जबरदस्त। फिर देखिए इनके तले पर शन बुध तो इनका गड़बड़ है, इस केस में आपको इसका उपाय करना होगा, ये थोड़ा ज़्यादा गड़बड़ है, मैं बताऊंगा आपको। दूसरा इनकी देखो तो तीन लाइन्स है, तो व्यक्ति तो जंगल में भी पैसा कमा लेगा, इतना ये, ये लोग शानदार होते हैं, इतना समझदार होते हैं। करना कुछ नहीं है, करना बस यही है कि आपको डिसीजन मेकिंग में थोड़ा सा संयम बरतना है, थोड़ा सोच समझ के लेना है, एकदम हड़बड़ाहट में कोई भी निर्णय नहीं लेना है। सूर्य प्रधान व्यक्ति को नेम फेम मिलता है, सूर्य रेखा दो है तो कम मेहनत में ज़्यादा सफलता तो ये दिलवा ही देता है। और फिर देखिए इनके तले पर इनकी मंगल जबरदस्त है, लॉजिकल, प्रतिरोधक क्षमता, एनर्जी, प्रॉपर्टी बना पाएंगे, आयु अच्छी, स्वस्थ जीवन, मतलब गजब। मंगल आपकी बहुत बढ़िया है और इस केस में आपको अंदर से बहुत प्रेरित कर रही है, पावरफुल बना रही है, पराक्रमी बना रही है, कुछ करने के लिए डेडिकेट, डेडिकेशन ला रही है आपके अंदर, जबरदस्त। फिर देखिए इनके चंद्रमा, बेहतरीन चंद्रमा, विदेश से संबंध आना ही था, विदेश में इनकम के योग थे ही, विदेश सेटलमेंट के योग थे, विदेश में ही रहने के योग थे। और चंद्रमा अच्छा है तो आपका बिजनेस होटल से जुड़ा हुआ, इलेक्ट्रॉनिक्स से, विदेशी धरती से जुड़ा हुआ, खाने से जुड़ा हुआ, पानी से जुड़ा हुआ, दूध से जुड़ा हुआ, घी से जुड़ा हुआ, रियल एस्टेट से जुड़ा हुआ, सब चीज़ में फ़ायदा देता है ऐसा चंद्रमा। और चंद्रमा अच्छा है तो आपकी पर्सनालिटी मोहक, लोग देख के आकर्षित हो जाएंगे आपको। और चंद्रमा अच्छा है तो आपके दिमाग की शांति लाजवाब, तो बस आपको शांत ही रहना है। और केतु पर्वत पे एक फिश है तो ये आपको कहीं ना कहीं आकस्मिक धन लाभ को दर्शा देता है। दूसरी आपके शुक्र प्रधान है, बहुत बढ़िया। और, और फुटबॉल की तरह तो हर एक तरह का लग्जरी का सुख मिलेगा आपको, आपको वो पसंद भी, आपको वो आपके जीवन पे चाहिए भी, क्योंकि आप उसके काफ़ी नीडी हैं। और आपकी ऐसी पर्सनालिटी है ना, शुक्र आपका प्रबल होना तो सौ के भीड़ में आपको पहचाना जा सकता है। आपकी पर्सनालिटी इतनी मोहक होती है, इतनी लाजवाब होती है, इतनी अट्रैक्टिव होती है। हाँ, कुछ हल्की टेंशन वाली लाइन है तो पारिवारिक टेंशन रही होंगी प्रारंभिक समय में, लेकिन वो इतनी भी पावरफुल नहीं थे कि आपके शुक्र को डैमेज कर दे। आपका शुक्र बली है तो बस आपको क्या करना है, इस शुक्र को और स्ट्रांग करने के लिए और इसके फल को पाने के लिए आपको अपनी पत्नी से अच्छे संबंध को बना के रखना है। इस बात को आप याद रख लेना, अगर आपके शुक्र प्रधान है तो आपको अपनी वाइफ से बहुत ही अच्छा संबंध बना के रखना पड़ेगा, तभी शुक्र का आपको हंड्रेड परसेंट फल मिल पाएगा। चलिए फिर देखिए इनके तले पर इनकी मंगल जबरदस्त है तो फिर सैनिक हैं आप, योद्धा हैं, डर तो है ही नहीं आप में, आप काम करना जानते हैं, आप मेहनत करना जानते हैं, आप में भय नहीं है, आप घबराते नहीं है, बस आपको करना है। और ये मंगल आपको अंदर से बहुत ज़्यादा ताकतवर बनानी है, बहुत ज़्यादा।
और आयु भी दीर्घायु और एक हल्की मंगल रेखा ये भी अच्छी मानी जाएगी। और ज़्यादा ये लोग सोचते भी नहीं है, कितना भी कर्जा हो जाए इनको टेंशन में कभी नहीं देखोगे आप। बस इनके दिमाग में चलता है मैं तो कर ही लूँगा, मेरे में इतना दम है कि मैं इसको आराम से निपटा लूँगा, और ये कर भी लेंगे आप। प्रारंभिक समय में तो स्ट्रेस था, तकरीबन आपकी अठारहवें उन्नीसवें से इंडिपेंडेंसी आ गई थी, उसके बाद से चौबीसवें में बड़ी चौबीसवें में तरक्की हो गई थी। एक हल्की सी तकरीबन आपके बीसवें साल में दिक्कत थी और तकरीबन पच्चीसवें से अच्छी तरक्की के योग बन गए थे, पच्चीसवें छब्बीसवें से इसका कंटिन्यू बेसिस पे बनी हुई थी। और एक आपकी ये वाली जो प्रोग्रेस लाइन है तकरीबन फोर्टी सेवन में बहुत फ़ायदा होगा। फोर्टी फाइव में कुछ मैं बता दूंगा क्या करना है, उसके बाद से कंटिन्यू प्रोग्रेस लाइन बनी हुई है तो फोर्टी सेवन के बाद आपका पीरियड अच्छा स्टार्ट होगा, गोल्डन कह सकते हो। आगे की स्थिति भी बहुत सामान्य है, दीर्घायु सेवेंटी फाइव ईयर प्लस। अभी तीन चार साल आपका थोड़ा सा अप डाउन रहेगा, लेकिन इतना भी खराब नहीं है, कुछ नहीं करोगे क्योंकि आपकी भाग्य रेखा बली है, पैसा तो आएगा ही आएगा। थोड़ा आपको अभी संयम बरतने की आवश्यकता होगी इस समय। फोर्टी सेवन से बहुत अच्छी स्थिति है और इनकी माइंड रेखा बली है, बहुत बली। ये एक यूजलेस लाइन है, इसका माइंड मत करना। तो दिमाग के बहुत तेज है, दिल दिमाग के काफ़ी शानदार, जुपिटर तक गई है तो थोड़ा सा ईगो हर्ट की प्रॉब्लम रहती है इस केस में। ये लोग थोड़े इमोशनल होते हैं, तो मैं इमोशनली आपको समझा रहा हूँ, अपनी वाइफ का आप केयर करें जितना हो सके, कोई दिक्कत नहीं होगा। और देखो बैलेंसिंग डिस्टेंस काफ़ी अच्छी है इस केस में, व्यक्ति काफ़ी ज़्यादा समझदार, व्यक्ति को समझदारी की बातें एकदम समझ में आती है एकदम, और दिल दिमाग के काफ़ी तंदुरुस्त, कोई दबाव नहीं, मस्त एकदम फ्लो में चल रहा है। दूसरी इनकी फेट लाइन, ज़बरदस्त फेट लाइन, यहाँ से थोड़ी मोटी भी थी। अट्ठाईसवें वर्ष से ना आपकी फेट लाइन ने कहर मचा दिया, ज़बरदस्त होकर आगे चली और जीवन के लास्ट पीरियड तक इस केस में व्यक्ति को इनके भाग्य का बहुत ही ज़बरदस्त साथ मिलता है, बहुत बेहतरीन भाग्य रेखा तो माइंड ब्लोइंग है और कंटिन्यू ये है ही, तो मैं क्लियर बोल रहा हूँ आपको धन की दिक्कत नहीं होगी। फिर प्रॉपर्टी के योग भी बने थे इस केस में, एक से ज़्यादा ही प्रॉपर्टी बनती है। स्ट्रांग दो दो सूर्य रेखा तो व्यक्ति को कम मेहनत में ज़्यादा सफलता और एक सोर्स ऑफ इनकम तो जीवन पे बना ही रहता है। बुद्ध रेखा भी अच्छी है इनकी, थोड़ी डिस्टर्बेंस है इस केस में, व्यक्ति को थोड़ा सोचने की आवश्यकता पड़ती है क्योंकि कुछ हल्का फेज आपका भी ठीक नहीं चल रहा है। और यहाँ पर से भी एक बुद्ध रेखा आपकी इधर गई है, तो इस केस में मैं आपको बताऊंगा कुछ भी निर्णय लीजिए ना तो सोचिए समझिए तब लीजिए। लेकिन ये बुद्ध रेखा आगे चल के प्रबल होती है, सैंतालीस में तो होनी ही है। अभी जितना जल्दी ये हो जाए आपको इसके रिगार्डिंग बहुत बेनिफिट और पैसे आने स्टार्ट हो जाएंगे। अभी आपके थोड़े पैसे खर्च होते होंगे, थोड़े नहीं ज़्यादा ही होते होंगे, इसलिए कर्ज हो रहा है आप पर। और ये वाला जो आपका फेज निकलेगा ना, ये 45 में हल्का दिक्कत है, ये क्या ना उपाय करने के बाद चीज़ें एकदम संभल जाएंगी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ये चीज़ें एकदम संभल जाएंगी। हल्का यहाँ पर भी था और हल्का सा यहाँ पर भी हल्का कट है, तो ये नॉर्मल उपाय करने के बाद संभल जाएगी। इवन इनके 47 से पहले ही है, 46 में भी हल्की प्रगति है और 47 में है। मूलतः 46 से आपकी स्थितियाँ एकदम सामान्य है और एकदम आगे आपकी बढ़ रही है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। जीवन रेखा पे कोई राहु लाइन नहीं है, मतलब गजब हो गया है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, बस थोड़ा सा आपको अभी निर्णय संभल के लेना है। और आपकी भाग्य रेखा तो अभी भी आपके साथ ही है, तो मैं तो बोल ही रहा हूँ कि बस निर्णय संभाल लीजिए, अपने खर्च को नियंत्रण कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो ये था इनके हथेली का पूर्णतः विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया लाइक कर दे, कमेंट कर दे, शेयर कर दे, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप पर्सनली मेरे साथ परामर्श लेना चाहते हैं तो हमारा watsap number डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेकर संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।